I welcome you all in today's learning session So let's start learning English with the help of news आई ये इन news कितरू से एंग्रेजी सिखते हैं But before that you need to do something कुछ करना पढ़ेगा आप लोगो को वो है simply आप हमारा एप डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से Simply then इक अबर वाले option पे जीए और बहुत सारी news वहाँ पे आपको मिलेंगी जो news वहाँ पे आपको देखने को मिलेंगी उसी के ऊपर मैं आपे वीडियो लाता हूँ साथी साथ उसमें grammar tip दूनके आपको बताता हूँ तो ये छोड़ा सा आपको काम करना है पहले तो आएए वीडियो में आगे फॉलो करते हैं क्या हो न्यूस वह क्या हो grammar tip आएए ओके फ्रेंग्स सो लेट स्टार्ट बट बिफोर आइस तार्ट आइविल बी रिडिग दे न्यूस वर यू फिर्स देन तो आएए पढ़ देता हूँ न्यूस आपके लिए इंडियन रिकाओ विमेंस टीम अप दीपिका कुमारी अंकिता बकट और कुमालिया बरी तीन नाम दिये हैं स्टॉर्म इंट इंट फाइनल एंड एंट एंस फर्स मेडल इंडी आर्च्री वर्ल्ड कर स्टेज 1 on Friday तो यहां पर उन तिरंदाजों के नाम दिये गए हैं जिन्होंने तिरंदाजी में वर्ल्ड कप भी होते हैं जैसे क्रिकेट में वर्ल्ड कप होते हैं तो इसी टाइप से इन तिन्हों ने जो है एंट्री ले स्टॉर्म इंट्री ले न वर्ल्ड कप में इन उने एंट्री ली और जीत भी सुनी इस चित करी मेडल जीत के लाएं हमार ले तो एक खुजी की बात है ठीक है तो इसी जीज आ नियोज अल बाउट आर्च्री एंड वर्ल्ड कप की कोन क्या जीत के लाया लेकिन हमारी grammar tip तो बच्ची हुई है तो let's see and focus into our grammar tip में चीज यहां पर हमारा है storm into storm into है हमाँ लेकि मैं storm into इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि first form, second form, third form ऐसे आप बनाते हो तो वहां पर ऐसे use किया गया है storm into एक phrasal verb है जिसका मतलब होता है entry लेना ठीक है storm का वैसे तो मतलब आप का अंधी तुफानी स्टैप से हो जाता है into का लग से मतलब निकालने जाओगे तो may हो जाएगा storm into एक साथ लोगे तो एक phrasal verb है जिसका मतलब होता है प्रवेस करना लेकिन छोड़िए हम इसको यहां तक सिमित करते हैं हम नहीं जा रहे है अपने phrasal verb वाली topic पे अभी है लग हम सिंपली बात करते है into की into और in में क्या difference है कई बच्चों में यह confusion होता है into और in में क्या difference है आज clear कर देता हो आप लोगों के बीच into और in दोनों ही preposition है दोनों ही preposition है into हमें इसा लगता है उस time जहां पर motion की बात हो motion में हो कोई चीज देखते हैं कैसे मैं कहता हूँ एक board है हमारे पास उसमें कोई छेथ है ठीक है और कोई कुवाँ है वहां पर कोई चीज भागती हुई आई हो ऐसे jump करने लगी कुछ भी कर रहे हैं कुछ और भी हो सकता है कोई भी चीज मतलब motion में होनी चीए और जरूर ऐसा नहीं है कि हर बार कुवाई होगा कुछ भी हो सकता है मतलब चीज होनी चीज होनी चीज है motion में मैं ही कह रहूँ तो उस time पर याद कर लिजे गाट मार लिजे दिमाग में कि जब भी कोई चीज motion में हो किसी चीज के अंदर जा रही हो तो into का यूज करते हैं ठीक है अंदर जा रही हो किसी चीज के बाहर नहीं बाहर जाएंगी तो अलग चीज हो जाएगी अंदर जा रही है किसी के तब लगता है आपका into तो यहाँ पर हम into का यूज करेंगे और यहाँ पर इन का यूज करते हैं अब क्यों करते हैं देखी मतलब कैसे करते हैं तो अगर मैं बात करते हूं यहाँ पर बाई बोर्ड में छेद है या फिर लट्टे में छेद है किसी लकडी के तो मैं क्या बोलूगा There is a There is a hole कहाँ पर? In the बोर्ड तब तो मैं इन लगाँगा क्योंकि यहाँ पर कोई emotion नहीं है कोई गती की बाती नहीं है लेकिन यहाँ पर कोई चीज मा लेते हैं एक fox या फिर एक frog मेड़ कूदते हैं fox क्यों कूदेगा कूद गया मा लेते हैं कोई बात नहीं किसी को भी कुदा देंगे बट एनिवेस तो हम आते हैं अपने पॉइंट पर तो मालेत हैं कि जब the fox मालेत है the fox jumped अब जयम्प करके कहा जा रहा है किसी चीज के अंदर जा रहा है जोरी नहीं कूँआ ही किसी चीज के अंदर कोई चीज चली जा रही है आप खा रहे हो आइस्क्रीम आपकी नाली में चली के drainage में चली के कुछ भी हो सकता है the fox jumped उसके टाइम पे आप लगाओगे into क्योंकि वो चीज मोशन में थी आपकी जो आइस्क्रीम है, candy है वो कहीं चली गई गिर गई तो वो चीज जा रही है किसी चीज के अंदर तो इसी टाइप से the fox jumped into the well ठीक है इस टाइप से आपका into और in का concept I think clear हो गया होगा इनका जब किसी चीज के अंदर कोई चीज है बट उसमें कोई motion नहीं है यहां पर किसी चीज के अंदर कोई चीज जा रही है वो motion में है तभी जाएगी जब motion में होगा तो into लगा देंगे तो यह चीज clear होई आपकी I hope कि आपको यह चीज clear हो गई होगी We'll meet you in the next short video like this I hope that you like the concept that I have taught you in today's video and please motivation मिलती है मेरको when you people just like the video, share it among your friends and also subscribe to the channel definitely I assure you Santosh sir assures you that I definitely will bring quality contents for you guys and definitely will help you in English learning इसी कामना की जात्मिलिंग ने ने एक्स वीडियो में have a nice day, thank you